दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, बिहार में 27 जून से एक साथ दो दो टीकाकरण अभियान, डॉक्टर हेल्थ वर्करों की छुट्टियां 30 तक। जी हाँ, राज्य में 27 जून से एक साथ दो दो टीकाकरण महाअभियान चलाया जाएगा।
रद्द।
कोरोना महामारी से बचाव के लिए सोमवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने छह माह में छह करोड़ के टीकाकरण अभियान की शुरुआत कर दी है। 27 जून से राज्य के बच्चों को पोलियो से बचाने के लिए पोलियो का टीकाकरण अभियान भी शुरू होगा। वहीं आपको बता दें कि राज्य के डॉक्टर व स्वास्थ्य कर्मियों की छुट्टियां अब 30 जून तक रद्द कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार पुलिस में आईएमसी का होगा गठन, एक एसपी और सात डीएसपी समेत उनहत्तर लोगों की टीम आपराधिक मामलों की जांच पर रखेगी नजर। जी हां, बिहार पुलिस में आपराधिक मामलों की जांच की निगरानी को लेकर एक नई टीम का गठन होने जा रहा है। इन्वेस्टिगेशन मॉनिटरिंग सेल यानी कि आईएमसी के रूप में सीआईडी के नए सेल का गठन होने जा रहा है। यह उनहत्तर लोगों की एक बड़ी टीम होगी जो आपराधिक मामलों की इन्वेस्टिगेशन और अपराधियों को जल्द सजा दिलाने की निगरानी करेगी। मंगलवार को बिहार के नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में कुल पांच एजेंडों पर मुहर लगी है। मंत्रिपरिषद की बैठक में बिहार पुलिस में इन्वेस्टिगेशन मॉनिटरिंग सेल के गठन को लेकर स्वीकृति दी गई है। राज्य मुख्यालय स्तर पर एक एसपी, सात डीएसपी, तेरह इंस्पेक्टर, आठ एसआई और ग्यारह सिपाही पद सृजित करने की स्वीकृति दी गई है। इनके अलावा 21 कंप्यूटर ऑपरेटर और आठ चालक सिपाही का भी पद सृजित किया जाएगा। बारिश से बेहाल बिहार, गंगा समेत कई बड़ी नदियों का जलस्तर बक्सर से लेकर कहलगांव तक बढ़ा। जी हां, बिहार में लगातार हो रही वर्षा का असर अब धीरे धीरे सभी नदियों पर दिखने लगा है। नेपाल से निकलने वाली नदियों के साथ स्थानीय नदियों का जलस्तर भी बढ़ने लगा है, लेकिन गंडक का कहर अब धीरे धीरे घटने लगा है। गंगा का जलस्तर बक्सर से लेकर कहलगांव तक सभी स्थानों पर बढ़ा है। वहीं पुनपुन नदी भी पटना के पास श्रीपालपुर में 24 सेंटीमीटर ऊपर चढ़ी है और लाल निशान से 80 सेंटीमीटर नीचे है। जल संसाधन विभाग और केंद्रीय जल आयोग की रिपोर्ट के अनुसार मंगलवार को कोसी का डिस्चार्ज बारह क्षेत्र में मात्र तिरपन हजार तो वाल्मीकि नगर बराज पर सत्तासी हजार घनसेक है। गंडक का डिस्चार्ज भी एक लाख से नीचे आ गया है। गंगा का जलस्तर बक्सर में इकतीस सेंटीमीटर तो पटना के दीघा और गांधी घाट में पाँच से सात सेंटीमीटर बढ़ा है। उससे आगे कहलगांव तक जैसे नदियों आगे बढ़ रही है, जलस्तर में वृद्धि बढ़ती जा रही है। बिहार के अंतिम छोर कहलगांव में इसके जलस्तर में छिहत्तर सेंटीमीटर की वृद्धि हुई है, लेकिन सभी जगहों पर गंगा लाल निशान से काफी नीचे है। पटना के दोनों घाटों पर नदी लाल निशान से डेढ़ से दो मीटर तक नीचे है। वहीं बागमती नदी का जलस्तर सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर और दरभंगा से पाँच से दस सेंटीमीटर तक चढ़ा है, लेकिन हर जगह एक मीटर से ज़्यादा नीचे है। बूढ़ी गंडक नदी के जलस्तर में मंगलवार को पहली बार उल्लेखनीय वृद्धि को देखने मिली है। रसोड़ा पुल पर इसके जलस्तर में पौने दो मीटर की वृद्धि हुई है और अब वहां यह नदी लाल निशान से मात्र बहत्तर सेंटीमीटर नीचे है। बड़ी खबर, ट्रप लाइन से गुजर रही है बिहार, इन जिलों में ठनका गिरने के साथ भारी बारिश का अनुमान, मौसम विभाग का येलो अलर्ट जारी। जी हां, बिहार में मानसून की सक्रियता बनी हुई है। अगले 48 घंटे तक बिहार में मानसून की सक्रियता बने रहने का पूर्वानुमान है। हालांकि अब तापमान में इजाफा होना शुरू हो गया है। दरअसल बिहार के उत्तर पश्चिम इलाके से ट्रफ लाइन गुजर रही है, वहीं उसी इलाके में चक्रवर्ती सिस्टम भी बना हुआ है। लिहाजा उत्तरी पश्चिम बिहार में अच्छी बारिश और शेष प्रदेश में मध्यम दर्जे की बारिश होने के आसार है। आपको बता दें कि राज्य के चंपारण, सिवान, गोपालगंज, सुपौल, अररिया आदि जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। बड़ी खबर, रेल यात्रियों के लिए राहत। बड़ी खबर, बिहार में सात जोड़ी ट्रेनों का परिचालन 24 से होगा शुरू। जी हां, यात्रियों की सुविधा को देखते हुए पूर्व मध्य रेल के विभिन्न स्टेशनों से चलने वाली सात जोड़ी ट्रेनों का परिचालन फिर से बहाल करने का निर्णय लिया गया है। इन ट्रेनों का परिचालन कोरोना संक्रमण के कारण रद्द कर दिया गया था। पटना, भभुआ, मुजफ्फरपुर, नरकटिया सहित अन्य ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। यह व्यवस्था 24 जून से ही लागू हो जाएगी। आपको बता दें कि जिन ट्रेनों का परिचालन फिर से शुरू किया जा रहा है उसमें Muzaffarpur Narkatiaganj special train, Patna Bhabua road Patna via Gaya special train, वहीं Patna Bhabua road Patna via Ara special train, दूसरी तरफ Rajgir Danapur special train, Dhanbad Ranchi special train, Dhanbad Howrah special train, Ranchi Deoghar special train और Dhanbad Gaya intercity express special train का शुरुआत 24 जून से किया जा रहा है। बड़ी खबर, बिहार के इस जिले में आज से खुल जाएंगे स्कूल, सभी शिक्षकों की उपस्थिति होगी जरूरी। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस का संक्रमण कम होते ही नीतीश सरकार ने स्कूल खोलने का फैसला किया है। लॉकडाउन के बाद से पहली बार बुधवार को भागलपुर जिले के स्कूल खोले जाएंगे। इस दौरान सभी शिक्षकों एवं कर्मचारियों को आना होगा। साथ ही स्कूल आने वाले सभी कर्मचारियों को गाइडलाइन का पालन भी करना होगा। जिला शिक्षा पदाधिकारी संजय कुमार ने निर्देश जारी करते हुए कहा है कि बुधवार से सभी स्कूल खुले रहेंगे और उसमें सौ फीसदी शिक्षकों एवं कर्मचारियों की उपस्थिति रहेगी। जानकारी हो कि हाई स्कूलों में 18 मई से 10 जून तक ग्रीष्म अवकाश था। वहीं प्रारंभिक विद्यालयों में कक्षा एक से आठ तक के शिक्षकों के लिए 30 मई से 22 जून तक ग्रीष्म अवकाश था। कोरोना संक्रमण को देखते हुए स्कूलों में शिक्षणों का कार्य तो शुरू नहीं होगा, लेकिन शिक्षकों एवं कर्मचारियों को स्कूल आना होगा।
नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, बिहार में 780 कर्मचारियों को नौकरी से हटाया। जी हां, विभागीय निर्देश पर सिविल सर्जन डॉक्टर एस के चौधरी ने मंगलवार को मानव बल के रूप में बहाल सभी 780 कर्मियों की सेवा तत्काल प्रभाव से समाप्त कर दी है। उन्होंने पीएससी प्रभारियों को मानव बल से काम न लेने का आदेश जारी किया है। एक माह पूर्व जिले में कोविड से लड़ाई के लिए बहाल किए गए 780 कर्मियों की सेवा मंगलवार से समाप्त कर दी गई है। राज्य स्वास्थ्य समिति के आदेश पर सिविल सर्जन ने इस आशय का पत्र जारी कर दिया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में कोरोना के दो सौ अड़सठ नए संक्रमित मिले, पांच जिलों में नया मरीज नहीं। जी हां, बिहार में दो सौ अड़सठ कोरोना के नए संक्रमित मरीजों की पहचान पिछले 24 घंटे में हुई है। राज्य में पिछले 24 घंटे में एक लाख छह हजार छह सौ चौवालीस सैंपल की कोरोना जांच की गई। राज्य में कोरोना का संक्रमण दर जीरो दशमलव पच्चीस फीसदी हो गया है। एक दिन पूर्व राज्य में 245 नए संक्रमित की पहचान हुई थी और संक्रमण दर जीरो दशमलव अट्ठाईस फीसदी व स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव पच्चीस फीसदी थी। पाँच जिलों में एक भी नया संक्रमित नहीं मिला है। इनमें बांका, बक्सर, कैमूर, जहानाबाद व रोहतास शामिल है। वहीं आपको बता दें कि राज्य के 25 जिलों में 10 से कम नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है, जिसमें अररिया में पाँच, अरवल में दो, औरंगाबाद में दो, बेगूसराय में आठ, भोजपुर में एक, दरभंगा में नौ, गया में सात, गोपालगंज में छः, जमुई में एक, खगड़िया में पाँच, किशनगंज में एक, लखीसराय में चार, मधेपुरा में नौ, मधुबनी में छः, मुंगेर में छः, मुजफ्फरपुर में पाँच, नालंदा में चार, नवादा में दो, समस्तीपुर में दो, शेखपुरा में दो, शिवहर में चार, सीतामढ़ी में दो, सिवान में सात, सुपौल में छः व पश्चिमी चंपारण में तीन नए संक्रमित की पहचान की गई है। बड़ी खबर, पटना अरेराज सड़क को मिला एनएच का दर्जा, 125 किलोमीटर लंबी है बुद्धा सर्किट, तिरपन सौ करोड़ खर्च आएगा सड़क निर्माण पर। जी हां, पटना से साहेबगंज होते हुए केसरिया के रास्ते अरेराज तक जाने वाली सड़क के अलाइनमेंट में कोई बदलाव नहीं किया गया है। केंद्र सरकार ने बुद्धा सर्किट के अलाइनमेंट को नेशनल हाईवे का दर्जा दे दिया है। इसकी अधिसूचना जल्द जारी की जाएगी। छपरा के मेकर होकर बनने वाले दूसरी सड़क है और इसका बुद्धा सर्किट के अलाइनमेंट से कोई वास्ता नहीं है। मंगलवार को दिल्ली में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी व वीके सिंह से मिलने के बाद पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने यह साफ किया है। बैठक में पथ निर्माण के अपर मुख्य सचिव अमृत लाल मीणा भी मौजूद रहे हैं। आपको बता दें कि इस सड़क के केसरिया व वैशाली के बदले छपरा से बनाने की बात बेमानी है। केंद्रीय मंत्री ने साफ कहा कि बुद्धा सर्किट के अलाइनमेंट में कोई बदलाव नहीं किया गया है। 125 किलोमीटर लंबा इस सड़क के निर्माण पर तिरपन सौ करोड़ खर्च आएगा। निर्माण कार्य तीन साल में पूरा करने का लक्ष्य है।
बड़ी खबर, बिजली बिल का भुगतान 30 जून तक नहीं करने पर कटेगा कनेक्शन, आने लगा है एसएमएस। जी हां, विद्युत उपभोक्ताओं के पास बिजली बिल जमा करने के लिए एसएमएस आने लगा है। 30 जून तक बकाया बिल जमा करने का आग्रह किया जा रहा है। अप्रैल और मई में पटना विद्युत आपूर्ति प्रतिष्ठान ने सिर्फ अठहत्तर करोड़ रुपए राजस्व वसूली की है। जून के 21 दिनों में 80 करोड़ रुपए राजस्व वसूली हुई है। ऐसे में विभाग जल्द बिल जमा करने के लिए कर रहा है। बिजली कंपनी एक जुलाई से बकायेदारों का कनेक्शन काटने जा रही है। इसकी तैयारी करने का निर्देश दे दिया गया है। South Bihar power distribution company के महाप्रबंधक राजस्व अरविंद कुमार ने बताया कि पेशो में डेढ़ लाख उपभोक्ता बिजली बिल नहीं जमा किए हैं। एक जुलाई से बिजली कनेक्शन काटो अभियान चलेगा। बड़ी खबर, बिहार में फ्री कोचिंग के सकारात्मक आ रहे हैं परिणाम। बिहार पुलिस में पचपन अभ्यर्थियों का चयन। जी हां, अल्पसंख्यक समुदाय के युवाओं के लिए निःशुल्क कोचिंग योजना के सकारात्मक परिणाम आ रहे हैं। हाल ही में संपन्न बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा पुलिस अवर निरीक्षक एवं समकक्ष पदों पर नियुक्ति के लिए अंतिम रूप से पचपन अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। इनमें ग्यारह महिला अभ्यर्थी शामिल है। मंगलवार को हज भवन परिसर में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान ने इसकी जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि कोचिंग कार्यक्रम में 107 पुरुष व 17 महिलाएं कुल 124 उम्मीदवार शामिल हुए थे। इनमें 44 पुरुष व 11 महिलाएं अंतिम रूप से सफल रहे हैं। उन्होंने कहा कि अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के कदम समावेशी एवं न्याय के साथ विकास की ओर मजबूती से आगे बढ़ रहा है। उन्होंने इसके लिए राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रति आभार व्यक्त किया है। बड़ी खबर, आज से शाम सात बजे तक खुलेगी दुकानें, सभी कर्मचारी आएंगे दफ्तर। जी हां, बिहार में दुकानें और प्रतिष्ठानें शाम छह बजे की जगह अब सात बजे तक खुले रहेगी। वहीं रात्रि कर्फ्यू का समय आठ बजे से बढ़ाकर रात नौ बजे से प्रभावी किया गया है। यह सुबह पाँच बजे तक रहेगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार की शाम स्वयं ट्वीट करके यह जानकारी दी है। मुख्यमंत्री ने मंत्रीगण और पदाधिकारियों से विचार विमर्श करने के बाद अनलॉक थ्री पर निर्णय लिया है। नया आदेश तेईस जून यानी आज से लागू होगा और छह जुलाई तक प्रभावी रहेगा। आपको बता दें कि नई गाइडलाइन के अनुसार राशन, फल, सब्जी, मांस, मछली, दूध, पीडीएस आदि खाद्य सामग्री और कृषि संबंधित दुकानें प्रतिदिन खुलेगी। वहीं अन्य दुकानें एक दिन के बीच करके खुलेगी। कौन से समूह की दुकानें किस दिन खुलेगी यह संबंधित जिलाधिकारी तय करेंगे। गौरतलब है कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए राज्य में पाँच मई को लॉकडाउन लागू हुआ, जो आठ जून तक प्रभावी रहा। इस दौरान संक्रमण में काफी कमी आई, इसके बाद अनलॉक शुरू हुआ। दूसरी तरफ सरकारी और निजी कार्यालय तेईस जून से पूरी क्षमता के साथ शाम पाँच बजे तक काम करेंगे। वहीं आपको बता दें कि अनलॉक थ्री में भी स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान समेत सभी शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे।
राज्य सरकार के विद्यालय और विश्वविद्यालय द्वारा किसी भी तरह की परीक्षाएं नहीं होगी। शैक्षणिक संस्थानों द्वारा ऑनलाइन पढ़ाई की जा सकेगी। सभी धार्मिक स्थल बंद रहेंगे। साथ ही cinema hall, shopping mall, club, swimming pool, stadium व जिम पहले की तरह अभी बंद ही रहेंगे। वहीं रेस्टोरेंट एवं खाने की दुकानों का संचालन केवल होम डिलीवरी और टेक होम के लिए सुबह नौ से रात नौ बजे तक होगा। सभी प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक, मनोरंजन, खेल कूद, शैक्षणिक, सांस्कृतिक एवं धार्मिक आयोजन प्रतिबंधित होंगे। सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी प्रकार के सरकारी और निजी आयोजन पर रोक रहेगी। साथ ही पार्क और उद्यान को खोले जाने की अनुमति राज्य सरकार ने दे दी है। सुबह छह से दोपहर बारह बजे तक इन्हें खोलने की छूट दी गई है। विवाह समारोह में अधिकतम बीस की जगह अब पच्चीस लोगों की उपस्थिति हो सकेगी। हालांकि डीजे और बारात जुलूस नहीं निकलेगा। बड़ी खबर, बिहार में पांच इंजीनियरिंग कॉलेज का हुआ उद्घाटन। मंत्री सुमित कुमार ने बताया राष्ट्रीय स्तर की सुविधाओं के साथ होगी पढ़ाई। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को वर्चुअल तरीके से पांच इंजीनियरिंग कॉलेज के कैंपस का उद्घाटन किया। चार सौ छियालीस करोड़ रुपए की लागत से इन सभी पांचों इंजीनियरिंग कॉलेजों का निर्माण किया गया है। बिहार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के मंत्री सुमित कुमार ने कहा कि इंजीनियरिंग के विद्यार्थी राष्ट्रीय स्तर की सुविधाओं के साथ पढ़ाई करेंगे। उन्होंने कहा कि कई और अभियंत्रण महाविद्यालय एवं पॉलिटेक्निक संस्थानों में छात्रावास निर्माण और अरवल पॉलिटेक्निक संस्थान के लिए भवन निर्माण की आधारशिला रखी गई है। बिहार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के मंत्री सुमित कुमार ने बताया कि किशनगंज, अररिया, मधेपुरा, पश्चिम चंपारण और गोपालगंज अभियंत्रण महाविद्यालय कैंपस का मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वर्चुअल तरीके से उद्घाटन किया। अगली बड़ी खबर है, पटना की सड़कों और नालों में गोबर फेंकना पड़ेगा महंगा, लगेगा इतना जुर्माना। जी हाँ, मवेशी पालकों द्वारा गोबर को सड़क पर या नाला में फेंकने पर पाँच सौ रुपया जुर्माना लगेगा। निगम की ओर से इसे सख्ती से लागू करने की तैयारी है। इसे लेकर 25 जून को निगम सशक्त स्थायी समिति की बैठक में निर्णय लिया जाएगा। इसके अलावा अन्य 10 प्रस्ताव पर भी चर्चा होगी। बैठक में निगम क्षेत्र में कचरा प्रबंधन के तहत मवेशी पालकों के द्वारा गोबर को अन्यत्र फेंकने के वाले के खिलाफ जुर्माना लगाने का निर्णय लिया जाना है। बड़ी खबर, बिहार में खोलिए प्रदूषण जांच केंद्र, सरकार करेगी तीन लाख तक की आर्थिक मदद। जी हां, सभी प्रखंडों में प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए राज्य सरकार अब सहायता राशि लोगों को देगी। परिवहन विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार किया है। जल्द ही प्रस्ताव कैबिनेट के समक्ष ले जाया जाएगा। राज्य में अब तक प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए राज्य सरकार की ओर से लोगों को कोई सहायता राशि नहीं दी जाती थी, लेकिन अब इसके लिए सहयोग राशि का प्रावधान किया गया है, जिसका लाभ लोगों को मिलेगा और सभी प्रखंडों में आसानी से केंद्र खुल पाएंगे। आपको बता दें कि राज्य के पाँच सौ चौंतीस प्रखंडों में से एक सौ प्रखंडों में प्रदूषण जांच में सुविधा नहीं है। मात्र तीन सौ सतासी प्रखंडों में ही एक हज़ार से अधिक प्रदूषण केंद्र खुले हुए हैं। जिन प्रखंडों में प्रदूषण जांचने का केंद्र नहीं खुल सका है, वहां के लोगों को काफी परेशानी हो रही है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके अनुसार अनलॉक थ्री में पार्क को खोलने का फैसला सही है या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।